Best time to buy and sell stock 3। Okay, तो यार इसमें भी हमको टाइम वाइम कुछ नहीं बताना है ना, टाइम वगैरह कुछ नहीं बताना, प्रॉफिट ही बताना है, प्रॉफिट बताना है, मैक्सिमम प्रॉफिट जो हम जनरेट कर सकते हैं। हमको क्या गिवन रहेगा, शेयर्स के, किसी शेयर्स के अलग अलग दिन के प्राइस गिवन रहेंगे, है ना। सो हमको सपोज करो कोई एक शेयर है, उसके प्राइस दे रखे हैं 215,403, ये प्राइस दे रखे हैं हमको, है ना। ये डे नंबर 0 का प्राइस है, डे नंबर 1 का, day number 2, day number 3, day number 4, day number 5। और हमको इस क्वेश्चन में क्या गिवन है ना कि आप एट मैक्स, है ना, एट मैक्स के इक्वल टू 2, यानी 2 ट्रांजैक्शन आप कर सकते हो, है ना, 2 ट्रांजैक्शन आप कर सकते हो, है ना। और वही हिसाब है इस क्वेश्चन का भी कि आपको पहले बाय करना पड़ेगा, फिर आपको सेल करना पड़ेगा, है ना। और आप सेम डे में इस डे पे बाय करके इस डे पे सेल करोगे तो कोई फायदा नहीं है ना, आगे जाके कहीं सेल करना पड़ेगा। तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि पहले से सेल कर दो आगे जाके बाय करो, शॉर्ट सेलिंग अलाउड नहीं है। तो सबसे पहले आपको बाय करना पड़ेगा, फिर आगे कहीं जाके आपको सेल करना पड़ेगा। हो सकता है आपने यहाँ बाय करा और सेल यहाँ जाके कर दिया, इसको इग्नोर कर दिया, इस डे पे आपने कोई ट्रांजेक्शन ही नहीं करी, है ना। हो सकता है कि आपने इधर बाय करा हो और इधर सेल कर दिया हो, है ना। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है, आप कुछ भी कर सकते हो, है ना, आप कुछ भी कर सकते हो। सो आपको ये बताना है कि जो ये शेयर्स के प्राइस हैं इसमें आप एट मैक्स 2 ट्रांजैक्शंस कर सकते हो, यानी एक बार बाय सेल कर सकते हो और एक बार और बाय, दो बार बाय सेल कर सकते हो ना। सो ये BS BS दो बार कर सकते हो आप। सो आपको ये बताना है कि आप कितना मैक्सिमम प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो, है ना। सो देखते हैं कितना कर सकते हैं। वैसे ऊपर ऊपर से देखें तो यार इसमें मेरे को लगता है कि अगर आपने यहाँ बाय करा होता और यहाँ सेल कर दिया होता, मतलब इस वाले डे को इग्नोर कर दिया होता, यहाँ बाय करा होता, यहाँ सेल करा होता और यहाँ पे इसे इग्नोर कर दिया होता और यहाँ पे बाय कर दिया होता और यहाँ पे सेल कर दिया होता, तो इधर क्या प्रॉफिट बना लिया होता था 4, इधर क्या बना लिया होता था 3, तो 7 प्रॉफिट बना लिया होता था और ये मैक्सिमम प्रॉफिट होता। ये मैंने ऊपर से देख के बता दिया, बड़ा आप मेरे को कोई वो दे दोगे, बड़ा, मतलब ज़्यादा दिन का मेरे को उसका दे दोगे तो मैं ऐसे देख के ऊपर से नहीं बता पाऊंगा, उसके लिए ऑफकोर्स मुझे code वगैरह लिखना पड़ेगा। पर ठीक है, इसका 7 है, मैं आपको जस्ट क्वेश्चन समझाना चाह रहा हूँ अभी, ठीक है यार। इसका 7 है, अगर मैंने सपोज करो इसको 4 कर दिया होता तो अभी मैंने दो एग्जैक्टली दो ट्रांजैक्शन कर दिया ना, BS BS करा था, क्योंकि हमें पता है कि हमें गिवन है कि आपको एट मैक्स 2 करने हैं। अगर यार ये वाली सिचुएशन होती ना कि अगर डे नंबर 4 पे उस स्टॉक का प्राइस 4 ही रहता तो पता है मैं क्या करता, मैं पहले वाले दिन को इग्नोर मारता इधर बाय करता इधर सेल करता, इसको भी इग्नोर मारता, इसको भी इग्नोर मारता, इसको भी इग्नोर मारता, क्योंकि मैं इधर बाय करता इधर सेल करता तो कोई फायदा नहीं है, इधर बाय करता इधर सेल करता तो लॉस होता, इधर बाय करता इधर सेल करता तो भी मुझे लॉस होता, इधर बाय करके कहीं सेल करने की जगह नहीं। तो बस मेरे पास एक ही ट्रांजैक्शन करने में फायदा है कि भाई एक ही कर ले और 4 प्रॉफिट मार जा, है ना। इस वाले केस में सिर्फ मैं एक ही ट्रांजैक्शन करता, एक ही ट्रांजैक्शन करता, दो करने की मेरे को जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर मैं दो करूंगा तो या तो मैं उतने ही मतलब मेरा प्रॉफिट उतना ही रहेगा या फिर मैं लॉस में जाऊंगा, है ना, या फिर मैं लॉस में रहूंगा। तो यार इस वाले तरीके में मैं एक ही ट्रांजैक्शन करूंगा। एक आपको और दिखाता हूं मैं। सपोज करो आपका इनपुट ऐसा था, शेयर्स के प्राइस डिक्रीज हो रहे थे हर डे पे, यहाँ पे 6 थे, इधर 5 थे, 4 3 2 1। अभी आप ना कहीं भी बाय करके देख लो, आप फिर अगले दिन कहीं सेल करोगे ना तो आप लॉस में जाओगे। तो आप इस वाले डे में पता है इस वाले टेस्ट केस में क्या करोगे, मैं तो भाई कहीं पे भी बाय सेल नहीं करूंगा, जीरो ट्रांजैक्शन रखूंगा, भाई मेरा जीरो प्रॉफिट ही ठीक है, और वरना मैं आगे जाऊंगा तो मुझे तो लॉस ही होना है। तो आप क्वेश्चन समझे ना कि आप मतलब अलाउड हो कि दो ट्रांजैक्शन आप कर सकते हो, पर जरूरी नहीं है आपको दो करनी है। तो क्वेश्चन अपने को क्लियर है। तो अब हमें कैसे पता चलेगा यार कि मैक्सिमम प्रॉफिट कैसे बनेगा? तो हमारे पास तो कोई मैजिक है नहीं, सिर्फ हमारे पास एक ही मैजिक है, कौन सा? रिकर्जन, है ना। रिकर्जन यूज करके हम सारी पॉसिबिलिटीज एक्सप्लोर करेंगे कि यार अगर मैंने इस डे पे बाय करा होता और उस डे पे सेल करा होता तो क्या प्रॉफिट हो रहा होता, इस डे पे बाय करके इसको स्किप कर दिया होता, इस वाले डे को इधर सेल करा होता तो क्या प्रॉफिट होता। हम सारी की सारी पॉसिबिलिटीज को एक्सप्लोर करेंगे और जिस भी पॉसिबिलिटीज से हमको मैक्सिमम प्रॉफिट मिलेगा उस वाले को रख लेंगे, वो वाला प्रॉफिट रिटर्न कर देंगे। सिंपल सी बात है ना, हमें तो कोई मैजिक आता नहीं, हमें बस एक मैजिक आता है, रिकर्जन। ठीक है, तो यार मैंने एक बड़ा सा लंबा सा टेस्ट केस लिया है, वो आपको दिखाता हूँ। चलो नीचे बना रखा है मैंने उसका, भाई पूरा तो मैं ट्रीज का नहीं बना पाया, बहुत ही मतलब हालत खराब हो गई थी मेरी, पर ठीक है मैं आपको समझा दूंगा ये क्वेश्चन अच्छे से। तो यार सपोज करो एक स्टॉक के प्राइस आपको ऐसा कुछ दिया हुआ है, है ना, 3 3, मतलब डे नंबर 0 पे 3, डे नंबर 1 पे अगेन 3, डे नंबर 2, ये मतलब क्वेश्चन में भी यही वाला टेस्ट केस गिवन है। डे नंबर 2 पे 5, डे नंबर 3 पे 0, 4, then 3, then 1, then मतलब अलग अलग डे पे दे रखे हैं। तो यार एक चीज तो गिवन है, मैं पहले सेल नहीं कर सकता, मुझे पहले बाय करना पड़ेगा। तो रेड कलर में मतलब हम बाय समझ लो, रेड कलर जब भी होगा तो पहले हम बाय करेंगे, है ना। ग्रीन कलर मतलब फिर हमें सेल करना पड़ेगा, बाय कर लिया तो हम फिर दोबारा बाय नहीं कर पाएंगे, हमको फिर सेल करना ही पड़ेगा, है ना। जब तक हम सेल नहीं करेंगे तब तक हम बाय दोबारा नहीं कर पाएंगे, है ना। ऐसा नहीं होगा कि आपने पहले बाय कर लिया फिर आप एक बार और बाय करके फिर दो को दो बार सेल कर दोगे, ये भी नहीं होगा। पहले बाय सेल फिर बाय फिर सेल, है ना। चलो ये चीजें आपको समझ में आ चुकी हैं। अच्छा एक चीज और गिवन है क्या कि आप एट मैक्स 2, मतलब अगर आपने 2 ट्रांजैक्शन कर ली तो 2 ट्रांजैक्शन करने के बाद अब आपको आगे नहीं जाना। तो आपके बेस केसेस क्या हो जाएंगे रिकर्जन के, कि यार मैंने सारे डे को एक्सप्लोर कर लिया, एक तो ये मैं अपना एक आई पॉइंटर सपोज करो 0 से स्टार्ट करूंगा, मैं सोचूंगा कि इस पे बाय करना है, सेल करना है या स्किप करना है।
तो एक तो ये होगा मेरा, जब आई पॉइंटर मेरा लेंथ इक्वल हो जाएगा एरे के, तो फिर मैं उसे बेस केस मान लूँ कि भाई आगे तो अब तुम कुछ कर नहीं सकते। या फिर मेरा बेस केस क्या हो सकता है कि मैंने एग्जैक्टली दो ट्रांजैक्शन कर ली तो भी मैं अलाउड नहीं हूं आगे प्रॉफिट जनरेट करने के, आगे ट्रांजैक्शन करने के। तो मेरे दो टेस्ट केस हो जाएंगे क्या, जब मेरा आई जो है लेंथ के इक्वल हो जाए एंड मेरी के की वैल्यू एग्जैक्टली 2 के इक्वल हो जाए, मतलब हमने BS BS कर दिया है, है ना। तो ये दो बेस केसेस होंगे हमारे, ठीक है यार। तो देखो हम I equal to 0 that is day number 0 पे खड़े हुए हैं। तो डे नंबर 0 पे हमारे पास ऑप्शन है, पहले तो हमें बाय करना है भाई, पहले तो बाय करना है, सेल करने का कोई ऑप्शन नहीं है। हमारे पास दो ऑप्शन है कि या तो हम बाय करेंगे या इस वाले डे को हम स्किप कर देंगे, ठीक है, मतलब नो ट्रांजैक्शन वाला डे हो जाएगा ये। अच्छा, तो अगर हमने बाय कर लिया तो हमें इस problem के बारे में सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो ये रही हमारी ये problem. और अगर हमने स्किप कर दिया तो भी हमें इस problem के बारे में सोचना पड़ेगा। बट यहां तक जब हम यहां पे पहुंचेंगे ना, यहां पे पहुंचेंगे तो हमारा प्रॉफिट जो होगा वो नेगेटिव में हो चुका होगा, मतलब हमने कुछ चीज खरीद ली है तो हमारा यहाँ पे प्रॉफिट जो होगा वो -3 होगा, और यहाँ पे हमारा प्रॉफिट जो होगा वो 0 ही रहेगा, मतलब हमने कुछ खरीदा ही नहीं है तो हमारा प्रॉफिट अभी 0 ही है, है ना। हमने कुछ खरीदा नहीं है तो मतलब हमने कुछ पैसे वैसे दिए नहीं है तो अपन का अपना 0 है, मतलब, ठीक है। और इधर वाली साइड में प्रॉफिट जो है -3 क्योंकि हमने कुछ खरीद लिया। बहुत सही है। सो अब हर जगह तुम्हारे पास दो ऑप्शंस होंगे। अब यहां पे तुम गए, यहां पे तुम गए, यहां पे तुम्हारे पास अब क्या ऑप्शन है, तुमने बाय कर लिया ना, टिक मतलब बाय कर लिया। सो बाय कर लिया तो अब तुम दोबारा बाय तो नहीं कर सकते। अब तुम्हारे पास क्या ऑप्शन है, या तो तुम स्किप कर जाओ, है ना, या तो ये वाला डे स्किप कर जाओ, या फिर तुम ये वाले डे पे सेल कर दो, है ना। तो ये दो ऑप्शंस यहाँ पे है। अगर मैंने इधर सेल कर दिया, तो मुझे किस problem के बारे में सोचना पड़ेगा, इस problem के बारे में, है ना। अगर मैंने यहाँ पे स्किप कर दिया तो भी मुझे इस problem के बारे में सोचना पड़ेगा, बट अलग अलग प्रॉब्लम्स हैं ये दोनों, अलग अलग, मतलब हाँ अलग अलग प्रॉब्लम्स ऑफ कोर्स। सो ये वाली problem में हमको क्या करना है, हमारा प्रॉफिट जो है इस बार +2 हो चुका है, क्योंकि हमने -3 में -3 हो गया था, हमने मतलब खरीदा कितने में, हमने 3 में, बिका कितने में, 5 में, तो 5 - 3 is what 2, तो हमारा 2 का प्रॉफिट हो चुका है। बट यहाँ पे इधर वाली जगह पे हमने खरीद तो लिया -3 का, पर अभी बिका नहीं है और हमने स्किप कर दिया, तो अभी भी हमारा प्रॉफिट यहाँ पे -3 और यहाँ पे 2 है ना। तो ये प्रॉफिट अलग अलग होते जाएंगे और जब हम बेस केस पे पहुंचेंगे तब हम अपना प्रॉफिट को मैच कर लेंगे, यार अभी हमारा मिनिमम प्रॉफिट हुआ, मतलब हर बार चेक करते रहेंगे, एक ग्लोबल वेरिएबल ले लेंगे उससे मैच करते रहेंगे, यार अब ये वाला मिनिमम है, ये वाला मिनिमम है, और बार बार सारे बेस केसेस पे पहुंचने के बाद देखेंगे हमारा जो प्रॉफिट है वो सबसे मिनिमम जो होगा वही अपने पास रखेंगे, है ना। हर बार बेस केस पे पहुंच के अपना जो प्रॉफिट है वो मिनिमम सॉरी मैक्सिमम रखेंगे, मिनिमम नहीं मैक्सिमम प्रॉफिट रखेंगे, हमें मैक्सिमम प्रॉफिट रखना है। तो हर बार बेस केस पे पहुंच के हमको मैक्सिमम प्रॉफिट अपना रखना है, है ना, मैक्सिमम प्रॉफिट रखना है।
ओके, सो मैक्सिमम प्रॉफिट रखना है, आप ग्लोबल वेरिएबल रख लो, ग्लोबल वेरिएबल की जगह फंक्शन से ही बना के, मतलब यहाँ पे तुम्हारा प्रॉफिट रहेगा ना, तो यहाँ पे कैलकुलेट करते जाओ कि यहाँ पे इतना प्रॉफिट हो गया, यहाँ पे इतना, यहाँ पे इतना, और रिटर्न करते वक्त यहाँ पे कंपेयर कर लो कि यार इस ब्रांच से मेरे को इतना प्रॉफिट मिल रहा है, इससे इतना, तो मैक्सिमम जो मिल रहा है उसको आगे फॉरवर्ड करते हैं। ग्लोबल बना लो या ऐसे कर लो जैसे आपका मन करे, ठीक है। चलो, सो अब आपको क्वेश्चन समझ में आ गया, बाय कर लिया तो फिर हमको सेल करना ही पड़ेगा, जब तक सेल नहीं होगा तब तक फिर हम बाय भी नहीं कर सकते, ठीक है। सो ये ट्री तो आपको समझ में आ रहा है ना वो अच्छे से कि यार मतलब कोई भी एक ब्रांच देख लो, ये वाली ब्रांच देख लेते हैं क्योंकि ये खत्म हो गई थी ब्रांच। कौन सी ब्रांच है ये कि यार मैंने डे नंबर 0 पे बाय करा, ओके मेरा प्रॉफिट -3 हो गया। फिर मैंने डे नंबर 1 पे सेल करा, मेरा प्रॉफिट +5 हो गया। फिर मैंने डे नंबर कौन सा डे नंबर कौन सा है ये, बाय करा सेल करा, सॉरी यहाँ पे 3 है, 3 है, मैंने सेल भी 3 पे करा है, मैंने गलत बता दिया था, इधर 5 बता दिया, तो इधर मेरा प्रॉफिट जो है वो 2 ही है। सेल करा मैंने, यहाँ पे बाय करा, यहाँ पे सेल करा, तो +3, अभी मेरा प्रॉफिट 0 ही है। फिर उसके बाद मैंने 5 वाले को बाय करा, 5 वाले को बाय करा, सो +5, और 0 पे उसको सेल कर दिया, जब उसके प्राइस 0 होते तो उसको सेल कर दिया, बाय करा तो यहाँ पे नेगेटिव होना चाहिए सॉरी, और सेल करा तो 0। सो अभी मेरा क्या प्रॉफिट हो गया, ये तो 0 हो गया, तो -5 प्रॉफिट हो गया, तो लॉस में ही हूं मैं। तो यहाँ पे अब के की वैल्यू देखो क्या हो चुकी होगी, एक बाय एक सेल करा तो मेरी के की वैल्यू यहाँ पे 0 थी, यहाँ पे के की वैल्यू 2 थी। अब मैंने एक बाय एक सेल कर लिया ना तो एक ट्रांजेक्शन हो गई, तो यहाँ पे इधर मेरी के की वैल्यू 1 हो जाएगी। जैसे ही मैं सेल कर दूंगा ना कोई भी शेयर, तो इसका मतलब मैंने एक बीएस कर लिया है, तो जैसे ही मैं सेल कर दूंगा मैं अपनी के की वैल्यू एक से डिक्रीमेंट कर दूंगा, तो यहाँ पे मेरी के की वैल्यू 1 हो गई। यहाँ पे मैंने बाय करके फिर सेल कर दिया तो मेरी के की वैल्यू 0 हो गई। तो जैसे ही मेरी के की वैल्यू 0 हो गई ना तो बेस केस है, आप आगे मत चेक करो, आगे मत चेक करो, ठीक है। सो ये वाला जो तुम्हारा प्रॉफिट है -5, इसको यहाँ से रिटर्न मार जाओ। और ऐसी करके तुम हर जगह जाके देखोगे, ऐसी करके हर जगह जाके देखोगे, अलग अलग ब्रांचेस से अलग अलग लीफ नोड्स, अगर मैं आप वैसे वैसे ट्री नहीं है एक्चुअल में, पर ठीक है रिकर्सिव ट्री की तरह आप इसको इमेजिन करो। सो लीफ नोड्स से आपको प्रॉफिट्स मिल रहे होंगे और हर ब्रांच से आप क्या करोगे, कंपेयर करोगे कि यार इसका प्रॉफिट इतना इतना इसका है, तो मैक्सिमम जिसका है मैं उसको आगे पास ऑन कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे फाइनली हमको मैक्सिमम प्रॉफिट मिल रहा होगा, ठीक है। तो आपको ये ट्री तो अच्छे समझ में आ गया ना, ये मतलब ये मैंने ऐसे ही कर दिया, आगे बहुत बड़ा ट्री बन जाता, आप छोटा एग्जाम्पल लेके देख सकते हो। ये मैंने बड़ा इसलिए ले लिया क्योंकि आपको अभी आगे दिखाना है मेरे को कुछ और, तो ठीक है। तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया ना, के की वैल्यू आपको कब डिक्रीमेंट करनी है, जब सेल हो जाए। तो जैसे कि यहाँ पे कोई सेल नहीं हुआ, यहाँ पे कोई सेल नहीं हुआ, यहाँ पे एक बाय, यहाँ पे एक सेल, तो यहाँ पे के की वैल्यू 1 हो जाएगी, है ना। यहाँ पे 2 थी, यहाँ पे 1। जैसे के की वैल्यू 0 हो जाए या फिर हम लास्ट में पहुंच जाए तो वो वाला तुम्हारा जो है खत्म, वहां से तुम्हें एक प्रॉफिट मिलेगा, उस प्रॉफिट को ऊपर रिटर्न कर दो, ठीक है। तो ये इसका रिकर्सिव ट्री था। अब इसका कोड देख लेते हैं सिंपल सा। ओके, सो ये रहा इसका सिंपल सा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा कोड। तो ये हमको फंक्शन मिला रहेगा क्वेश्चन में, है ना, ये कितना ठीक है। सो ये हमको क्वेश्चन मिल, फंक्शन मिला रहेगा और हमको क्या बोल रखा है, हम मैक्सिमम 2 ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने अपना एक फंक्शन बना लिया मैक्स प्रॉफिट, उसमें क्या पास कर दिया, आई की वैल्यू कि भाई 0th index से हमें चेक करना है, 0 डे से चेक करना है, और बाय और सेल। ये 0 वाला मतलब बताएगा कि आपको बाय करना है या सेल करना है, ये वेरिएबल है बाय और सेल। 0 का मतलब है आपको बाय करना है, और जब हम बाय कर देंगे तो इस वेरिएबल को टॉगल कर देंगे, मतलब इसकी जगह आप वो भी ले सकते हो, बुलियन वेरिएबल भी ले सकते हो लेना चाहो तो, क्योंकि इसकी 0 या 1 वैल्यू ही होगी। मैंने ऐसे ही ले लिया इंटीजर, थोड़ी बिट ज़्यादा ले रहा है पर ठीक है। इसकी जगह बुलियन वेरिएबल भी ले सकते हो आप चाहो तो, ठीक है। तो अभी जीरो मतलब बाय, 1 मतलब सेल। तो अभी मेरे को बाय से ही शुरू करना है, मैं सेल से नहीं कर सकता, सबसे पहले मुझे बाय ही करना पड़ेगा, तो मैंने 0 पास करा, ठीक है। और क्या है, प्राइस वाला एरे दे देंगे और के की वैल्यू, मतलब हमें एट मैक्स हम 2 ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अगर कोई आपको बोले कि अगर आप एट मैक्स 3 ट्रांजैक्शन कर सकते हो तो यहाँ पे आप 3 पास कर देना, ठीक है। तो थोड़ी सी वेरिएशन आ गई तो आप ये थोड़ी मतलब कर नहीं पाओगे ना, चीजें क्लियर होनी चाहिए। चलो यार ओके। सो ये मेन फंक्शन है अपना, ये मेन फंक्शन। तो बेस केसेस मैंने क्या बताया था आपको, जब आई की value greater than equal to आपकी लेंथ हो जाए या फिर आपकी के की वैल्यू 0 हो जाए कि आपने 2 ट्रांजैक्शन कर लिए हैं तो आप रिटर्न मार जाओ, तो आप रिटर्न मार जाओ, ठीक है। अच्छा, ऑफकोर्स 0 रिटर्न मार जाओ, आगे से तुम कोई प्रॉफिट नहीं बना सकते, ठीक है। और फिर ठीक है, तो अब देखो, अब ये तुम्हारा x क्या है, x तुम्हारा प्रॉफिट है, है ना, x तुम्हारा प्रॉफिट है। तो अगर तुम्हारी बाय और सेल वाले वेरिएबल की वैल्यू 0 है तो मतलब तुम्हें बाय करना है। सो बाय करना है तो तुम्हारे पास दो ऑप्शंस है, या तो तुम बाय करोगे या तुम वाले डे को स्किप कर दोगे। अगर तुमने बाय कर लिया तो तुम्हारा प्रॉफिट जो है, जो तुम्हारा प्रॉफिट है उसमें से उस डे की वैल्यू, उस डे पे जो शेयर की वैल्यू थी, जो प्राइस थे, वो उससे डिक्रीमेंट हो जाएगा। और तुम रिकर्सिवली कॉल कर दोगे कि भाई मैंने बाय कर लिया है, और यहाँ बाय और सेल वाले वेरिएबल में 1 पास कर दोगे, मतलब अब तू सेल कर सकता है। और तुमने डे भी इंक्रीमेंट कर दिया। मैं इस वाले डे पे था, सपोज करो फोर्थ डे पे था, तो फिफ्थ डे पे जाके अब तू सेल करेगा, बाय नहीं कर सकती क्योंकि मैंने बाय कर लिया है, ठीक है, वरना बाय बाय हो जाएगा, है ना। या फिर तुम्हारे पास दूसरा ऑप्शन कौन सा है कि यार मैं स्किप कर दूं वाले डे पे, ना मैं बाय करूं, मैं मेरी मर्जी, मैं नहीं कर रहा, मैं तो सारे ऑप्शन एक्सप्लोर कर रहा हूं ना। सो मैंने उस वाले डे पे बाय नहीं करा, तो फिर अगर मैंने उस वाले डे पे बाय नहीं करा, सो मैं नेक्स्ट डे पे आऊंगा और बाय और सेल वाले वेरिएबल की वैल्यू 0 ही रखूंगा कि भाई अभी तू 0 ही रहे, अभी तेरे को बाय ही करना नेक्स्ट डे पे, इस वाले डे को मैंने स्किप कर दिया है, है ना, और मैं प्रॉफिट ऐड नहीं करूंगा। तो इन दोनों तरीकों से जो मैक्सिमम प्रॉफिट जनरेट होगा उसको हम इस एक्स वेरिएबल में या प्रॉफिट वेरिएबल में अपने रख लेंगे। और अगर हमारे बाय और सेल वेरिएबल की वैल्यू अगर 1 हुई तो देखो सेल वाला कैसे कर रहा होगा, अगर 0 होगी या 1 होगी। इसको अगर आप बुलियन में रखना चाहो तो बुलियन में भी रख सकते हो, ठीक है। सो 0 हुई या 1 हुई, बहुत सही है। सो हाँ अगर देखो उस वाले डे पे अगर तुमने सेल कर दिया तो तुम ये बाय और सेल वेरिएबल वाली वैल्यू 0 कर दोगे कि भाई मैंने सेल कर दिया अब तुझे आगे बाय करना है। और अगर तुम ith day पे हो तो i+1 वाले डे से तुम्हें जाना है, जाके बाय करने के बारे में सोचना है, है ना। और यहाँ पे देखो के की वैल्यू तुम एक से डिक्रीमेंट कर दोगे, क्यों? क्योंकि तुमने अगर सेल कर दिया मतलब एक ट्रांजैक्शन तुमने कर दी, तो के की वैल्यू अब 2 से घट के 1 हो जानी चाहिए, मतलब एक डिक्रीमेंट हो जानी चाहिए, है ना। के की वैल्यू तुम क्वेश्चन बोल सकते हैं कि आपको 5 ट्रांजैक्शन अलाउड है, तो आप कैसे करोगे, ठीक है। सो के की वैल्यू एक से डिक्रीमेंट कर देनी है आपको, ठीक है। और अगर आपने सेल कर दिया तो उस डे पे जो प्रॉफिट था, I mean उस डे पे जो प्राइस थे शेयर के, वो तुम अपने प्रॉफिट में डाल दो। और दूसरा ऑप्शन क्या है तुम्हारे पास कि तुम स्किप कर दो कि यार मेरे को उस वाले डे पे सेल नहीं करना, उस वाले डे पे मेरे को सेल नहीं करना। सो मैं क्या करूंगा, मैं आई की वैल्यू कह दूंगा कि यार इस डे को मैं स्किप कर रहा हूं तो अगले वाले डे से चेक करना शुरू कर। और बाय और सेल वाले वेरिएबल की वैल्यू तुम 1 ही छोड़ दोगे, 1 छोड़ दोगे मतलब अभी मुझे सेल ही करना है, मैंने सेल नहीं करा है, ठीक है। और कोई प्रॉफिट तुम ऐड नहीं करोगे। और दोनों तरीकों से जो मैक्सिमम प्रॉफिट होगा तुम अपने पास ला के रख लोगे, ठीक है। और फाइनली ये रिकर्सिवली करे जाओगे और फाइनली ये प्रॉफिट जो एक्स वेरिएबल है ये तुम रिटर्न मार जाओगे, ठीक है। तो ये रिकर्सिव इसका कोड था, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं problem क्या है इस रिकर्सिव कोड में, क्या क्यों ये डायनामिक प्रोग्रामिंग की problem है, है ना। देखते हैं इसका कोड, I mean वो ट्री देखते हैं वापस से। तो यार देखो ठीक है भाई, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलो। तो यार देखो यहाँ पे आओ, ये वाली problem देखो। अभी इसका बहुत लंबा ट्री बनता है, मैंने नहीं बनाया, तुम बना लोगे मुझे पता है, मतलब बेस केस तक जाना है और वहां जाके प्रॉफिट देखना है तुम्हें कितना बना है। तो यार ये वाली problem कौन सी problem है, मेरे को 0314 0314 यहां से यह वाली problem है। और यहां तक मैं कितनी ट्रांजैक्शन कर चुका हूं, मेरी आई की वैल्यू ये है और मुझे आगे क्या करना है, मुझे आगे बाय ही करना है क्योंकि मैंने सेल कर दिया तो मुझे आगे बाय करना है। मेरी आई की वैल्यू 4 है, मुझे आगे बाय और सेल वेरिएबल की वैल्यू में क्या रखना है, मुझे बाय करना है तो मतलब इसकी वैल्यू 0 है। और मैंने कितनी ट्रांजैक्शन कर दी यहाँ पे, एक बाय कर लिया और भाई एक सेल कर दिया, तो एक सेल कर दिया तो मेरी के की वैल्यू एक से डिक्रीमेंट हो चुकी होगी, तो मेरी के की वैल्यू जो है 1 हो चुकी होगी। तो ये तीन वेरिएबल जो है चेंज हो रहे हैं, आई की वैल्यू चेंज हो रही है, बाय और सेल वेरिएबल की वैल्यू चेंज हो रही है और के की वैल्यू चेंज हो रही है। तो तीन वेरिएबल है। वैसे 3DDP है ना, बच्चे डर जाते हैं, 3DDP ऐसा करके कुछ नहीं है, मतलब तीन वेरिएबल चेंज हो तो 3DP है, मतलब ठीक है। सो मतलब तीन वेरिएबल्स है ना इसमें, तो तुम मेमोराइजेशन वगैरह बनाओगे तो 3D वो बनेगा, पर ठीक है हम मैप से करेंगे वैसे भी इसको, छोड़ो। अच्छा छोड़ो, अभी डायनामिक प्रोग्रामिंग की problem क्यों है, तो यार आई की वैल्यू इस problem में 4 है, बाय और सेल वेरिएबल की वैल्यू 0 है क्योंकि अब तुम्हें आगे से बाय करना है, और के की वैल्यू 1 है, 2 से 1 डिक्रीमेंट 2 से मतलब एक डिक्रीमेंट कर दिया हमने तो 1 हो गई, मतलब एक ट्रांजैक्शन तुमने कर लिया। तो यहां तक ये स्टेट है, है ना problem की। ये वाला देखो अब, ये वाला, ठीक है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी तुम्हारी यही problem है, 0 3 1 4, मतलब ये आई की वैल्यू 4 है, है ना। कितनी ट्रांजैक्शन कर ली है तुमने भाई, एक भी ट्रांजैक्शन यहाँ नहीं करी, एक भी बाय नहीं करा, एक बाय कर लिया, ठीक है, सेल नहीं करा, एक बाय I mean cell कर दिया, तो एक बाय सेल कर दिया तो यानी तुम्हारा के की वैल्यू भी 1 है, और आगे तुमने सेल कर दिया तो तुम्हें बाय ही करना है, यानी बाय और सेल वेरिएबल की वैल्यू 0 है, तो तीनों चीजें मैच हो गई। तो ये दोनों सेम ही problem है, ये दोनों सेम ही problem है। अगर तुमने इसका आंसर कहीं स्टोर करके रख लिया होता तो तुम्हें ये वाली problem सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो ये डायनेमिक प्रोग्रामिंग की problem है, तुम्हें बार बार सेम problem पूछी जा रही है, तो तुम उनका जो आंसर है उसको अपने एक जगह स्टोर करके रख लो। तो हम हैश मैप से इसको करते हैं ना, हैश मैप से इसको करते हैं। मैं आपको उसका कोड दिखाता हूँ। ओके, सो ये रहा इसका सिंपल सा कोड। इसमें हमने क्या चेंज कर लिया, ये मैप बना लिया, स्ट्रिंग टाइप का की है और इंटीजर टाइप की वैल्यू है। सो क्या क्या चीज वेरी, अच्छा चलो हमने मैप इस फंक्शन में पास कर दिया, ये रहा as an argument. Base case वही है, बस क्या हमने यहाँ पे की बना ली, क्या की बना ली यार, कोई आई है और यहाँ पे कोई भी एक स्ट्रिंग डाल दो, मैंने कोड डाल दिया, कॉन्कैटिनेट कर दो उसको, है ना। तुम्हारा आई वेरी हो रहा था, तुम्हारा बाय और सेल वेरिएबल, बाय और सेल वेरिएबल वेरी हो रहा था, और यहाँ पे एक और वो बना दो, कोई और स्ट्रिंग डाल दो, मैंने विक्स डाल दिया, ठीक है, और ये के, तो ये तुम्हारे तीन वेरिएबल जो है वेरी हो रहे थे, ये और ये और ये, तो इनके लिए एक यूनिक की बना दी तुमने। अब इस यूनिक की के करस्पॉन्डिंग इसका आंसर या फिर इसका प्रॉफिट जो है तुम स्टोर करके रख लो कि भाई इस की के करस्पॉन्डिंग मेरा स्पेशल की के करस्पॉन्डिंग मेरा एक प्रॉफिट है, ठीक है। अगर ये तुमसे स्पेशल की दोबारा बनती है, मतलब इस आई की बाय और सेल वेरिएबल और के की वैल्यू दोबारा पूछी जाती है, तो तुम ये प्रॉफिट यहीं से रिटर्न मार जाओ, दोबारा उसका ट्री मत बनाओ, दोबारा रिकर्सिव कॉल्स मत लगाओ, ठीक है। यही हम कर रहे होते हैं। तो ऐसे करके हम इसको ऑप्टिमाइज कर सकते हैं यूजिंग मेमोराइजेशन। सो यही हम इसमें कर रहे होते हैं। सो ये हमने की बना ली, ये हमने हैश मैप में पूछ लिया, अगर भाई ये की पहले से पड़ी हुई है तो आगे रिकर्सिव कॉल्स मत लगा, वहीं से रिटर्न मार जा, ठीक है। तो यही था हमारा मेमोराइजेशन। और अगर नहीं पड़ी हुई तो पहली पहली बार आ रहा है इस problem में, तो उसको सॉल्व कर, और सॉल्व करने से पहले रिटर्न करने, I mean solve करने के बाद रिटर्न करने से पहले उसको मैप में पुट करके चले जाए यार, मैप में वो की वैल्यू पेयर बना के चले जाए, सो that अगर वो दोबारा problem पूछी जाए ना तो मैं यहीं से मैप से उसे उठा के दे दूं, दोबारा से कॉल्स रिकर्सिव कॉल्स ना लगाऊं, ठीक है। तो ये था इसका ऑप्टिमाइजेशन और ये कोड आपका मस्त चलेगा, ठीक है। सो I hope आपको लॉजिक और ये कोड समझ में आया होगा। सो इस वीडियो में इतना ही, thank you so much for watching.